औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं Mohsin Raza और आप लोग देख रहे हैं virtual student support services YouTube channel, teachers online YouTube channel and key to success YouTube channel. दोस्तों ये तीनों चैनल भी मेरे अपने यूट्यूब चैनल हैं जिनके थ्रू मैं आप लोगों की रहनुमाई करता हूं, आप लोगों को सिखाता हूं और आप लोगों को अच्छा कंटेंट जो है वो प्रोवाइड करता हूं। जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें। दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो MGT211 Introduction to Business की हमारी जो असाइनमेंट नंबर वन आई है फॉल 2022 की, उस हवाले से है। तो चलिए दोस्तों हम अपनी असाइनमेंट शुरू करते हैं और इसमें देखें हमें सबसे पहले जो है एक केस दिया गया है और इसमें है क्या हम वो पढ़ लेते हैं, क्योंकि जब तक हम इस इस केस को नहीं पढ़ेंगे तो हम इस असाइनमेंट को सॉल्व नहीं कर सकेंगे। तो मैं आप लोगों को खुद ये रिकमेंड करूंगा कि आप चार से पांच बार जो है इस केस को ज़रूर पढ़ें ताकि आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो और आप इसको सॉल्व कर सकें। दोस्तों केस क्या है? At the start of the year 2021, five friends from Faisalabad, a famous city of Pakistan, join hands to start a textile manufacturing business in a partnership. कि पांच दोस्तों ने जो है एक कारोबार शुरू किया है पार्टनरशिप के अंदर और फैसलाबाद के हैं, टेक्सटाइल का कारोबार उन्होंने शुरू किया है। For simplicity let's say the name of those partner are mister A, B, C and D and E. उनके जो हैं वो A B C D E जो है वो उनके नाम है और उन्होंने जो इन्वेस्ट किए हैं तीस मिलियन, तीस मिलियन, पैंतालीस मिलियन, बीस मिलियन, पंद्रह मिलियन। कि ए ने जो है तीस मिलियन इन्वेस्ट किए हैं, बी ने जो है वो तीस मिलियन इन्वेस्ट किए हैं, सी ने जो है वो पैंतालीस मिलियन इन्वेस्ट किए हैं, डी ने बीस मिलियन इन्वेस्ट किए हैं और ई ने जो है वो पंद्रह मिलियन इन्वेस्ट किए हैं। Mister D have decided not to take the part actively in the activities of the business, whereas Mister B want not disclose himself as a partner to general public due to some political reasons. कि इसमें जो मिस्टर डी है वो ये नहीं चाहता कि वो बिजनेस की जो एक्टिविटीज हैं या जो भाग दौड़ है उसके अंदर कोई पार्टिसिपेशन करे, लेकिन जो मिस्टर बी है वो ये भी नहीं चाहता कि उसका नाम जो है वो जनरल पब्लिक को अनाउंस किया जाए कि ये भी इस कारोबार के अंदर मालिक है या ऑनर है या ये भी हमारा पार्टनर है। आ, उसकी वजह यह है कि कुछ पॉलिटिकल रीजंस हैं जिसकी वजह से वो अपना नाम शो नहीं करवाना चाहता। उसके बाद है as a result mister A have been given responsibility to run a business to the partnership deed have been draft and signed by all the partner. इसकी इसकी मिस्टर ए जो है वो कारोबार की जितनी भी सारी भाग दौड़ है वो उसको संभालेंगे और सारे जो पार्टनर हैं वो पार्टनरशिप डीड भी लिखते हैं और वो सारे जो पार्टनर हैं उसको साइन कर लेते हैं। अब ये तो है हमारा केस। इसमें हम लोगों ने क्या करना है, हम लोगों ने ये बताना है कि ये जो सारे पार्टनर्स हैं इनकी जो डिफरेंट टाइप्स हैं वो क्या हैं। अब यहां पे देखें, मैंने इनको तीनों को, चारों को अलग अलग कर दिया। Mister A have been given responsibility to run the business, कि मिस्टर ए वो साहब हैं जो कंप्लीटली इस बिजनेस को रन करेंगे। इसके बाद Mister B want not to disclose himself as a partner to the general public due to the some political reason. जो मिस्टर बी हैं वो ये नहीं चाहते कि उनका नाम जो है वो पब्लिक के अंदर शो किया जाए एज अ पार्टनर, और कुछ सियासी जो है गर्मियों की वजह से। दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि टीचर्स ऑनलाइन मेरा एक यूट्यूब चैनल है जिसके ऊपर आपके ये IntroductiontoBusiness के मेरे अपने रिकॉर्डेड लेक्चर्स अवेलेबल हैं। If you want to learn about the IntroductiontoBusiness तो I will recommend you कि आप टीचर्स ऑनलाइन पे जाएं, यूट्यूब के अंदर लिखेंगे टीचर्स ऑनलाइन तो वो वहां पे मेरा चैनल आ जाएगा। तो वहां पे जो आपके IntroductiontoBusiness के लेक्चर अवेलेबल हैं आप उनसे भी फायदा उठाएं। तो Mister D have decided not to take a part actively in the activities of the business. जो मिस्टर डी है वो जो कारोबार के अंदर मुख्तलिफ सरगर्मियां हैं उनके अंदर एक्टिवली जो है पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, उनको परफॉर्म नहीं करना चाहते, वो जस्ट एज अ पार्टनर काम करना चाहते हैं। As a result partnership deed have been draft and signed by all the partner, और सारी जो है वो आपकी पार्टनरशिप डीड लिखी गई है और सारों ने साइन किया। अब हमने ये बताना है कि जो मिस्टर ए है वो क्या है। अब यहां पे देखें, ए जो है मिस्टर ए वो Active Partner है। अब Active Partner होता क्या है, ये हमारा ऐसा हिस्सेदार होता है जिसने ना सिर्फ इसमें सिर्फ इसमें सरमाया लगाया हुआ होता है बल्कि कंपनी के जो मुख्तलिफ अमूर होते हैं, मुख्तलिफ एक्टिविटीज होती हैं, मुख्तलिफ टास्क हैं, उनको भी संभाल रहा होता है। इसके बाद हमारा मिस्टर बी है, तो जो मिस्टर बी है वो हमारा Sleeping Partner है। अब Sleeping Partner क्या होता है, ऐसा हिस्सेदार जिसने सिर्फ इसमें सरमाया लगाया हो, इसकी मैनेजमेंट का हिस्सा ना हो और ना ही लोगों को पता हो कि ये जो है इस कारोबार का हिस्सेदार है। अब देखें मिस्टर बी जो है वो सियासी जो है पॉलिटिकल रीजन की वजह से अपने आप को शो नहीं करवाना चाह रहे जनरल पब्लिक के अंदर, ना ही वो किसी मैनेजमेंट का हिस्सा है लेकिन <coughs> पार्टनर है, तो इसलिए जो है उनको हम जो है Sleeping Partner का नाम देंगे। तो ये यहां पे इसका आंसर जो है मिस्टर बी का Sleeping Partner आ जाएगा। इसके बाद जो तीसरा है वो मिस्टर डी। मिस्टर डी जो है ये हमारा Silent Partner है बिजनेस का। वो कैसे होता क्या, Silent Partner ऐसा हिस्सेदार जिसने ना सिर्फ जिसने सिर्फ इसमें सरमाया लगाया हो, इसकी मैनेजमेंट का हिस्सा ना हो और ना ही लोगों को पता हो कि वो हिस्सेदार है।
कि यहाँ पे जो है Silent Partner इसने जो है वो कारोबार के अंदर जो है पैसा लगाया हुआ होता है और इसने जो है लेकिन जो मैनेजमेंट है उसका हिस्सा नहीं होता। तो यहाँ पे जो है लोगों को पता हो ये सिर्फ हिस्सेदार है। अब देखें जो Sleeping Partner है उसके अंदर जो पार्टनर है उसके बारे में लोगों को पता ही नहीं होता कि ये हिस्सेदार है या नहीं है, लेकिन जो Silent Partner है उसका लोगों को पता होता है कि ये इस कंपनी के अंदर हिस्सेदार है और इसका मैनेजमेंट के अंदर कोई रोल नहीं होता और ना ही मैनेजमेंट की कोई काम संभालता है, बल्कि जो Active Partner होता है वो आपकी जो मैनेजमेंट है या भाग दौड़ है उसको संभालता है। तो यही बेसिक डिफरेंस Sleeping Partner के अंदर और Silent Partner के अंदर कि जो Sleeping Partner है वो लोगों को पता नहीं होता उसके बारे में, और जो आपका Silent Partner है इसका लोगों को पता होता है कि ये जो है इस कंपनी के अंदर हिस्सेदार है। बाकी दोनों जो खसूसियात हैं Sleeping Partner की और Silent Partner की वो सारी मिलती हैं कि उन्होंने इन्वेस्टमेंट भी की होती है और वो मैनेजमेंट का भी पार्ट नहीं होते। इसके बाद हमारे बच जाते हैं जी बाकी रिमेनिंग पार्टनर, क्योंकि इसमें सी भी था और ई भी था, तो सी और ई जो पार्टनर हैं वो हमारे जो है ऐसे हिस्सादार हैं। यहाँ पे लैक ऑफ नॉलेज लिखा हुआ है, लेकिन वो हमारे ऐसे पार्टनर हैं, अब उसका मुझे नाम नहीं याद, कि ऐसे हिस्सेदार जिसने इसमें सरमाया लगाया और कंपनी के अमूर ना संभाल रहा हो, तो वो भी हमारा एक पार्टनर होता है। तो अगर आपने मेरे लेक्चर सुने हैं तो उनमें उसका भी जिक्र है। दोस्तों अगर आप लोग ये असाइनमेंट बनवाना असाइनमेंट बनवाना चाहते हैं तो मैं ये असाइनमेंट्स बनाता भी हूँ। मेरा नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, zero three zero one six eight five two double one six WhatsApp number है, आप इस पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो हम यहीं पे खत्म करते हैं और आखिर में मैं यही कहूंगा twenty four hour seven teachers online पे जाएं और वहां पे जो लेक्चर्स अवेलेबल हैं इस सब्जेक्ट के उसको आप जरूर देखें, और यहाँ पे भी मेरा व्हाट्सएप का नंबर दिया गया है, आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं। Thank you very much दोस्तों, मिलते हैं अगली किसी AssignmentSolution के साथ। उस वक्त तक के लिए अल्लाह।